लेकिन जब हमने इसी प्रोग्राम को यहाँ पर रन कराया है तो कोई भी आउटपुट नहीं आ रहा है। आउटपुट नहीं आने का रीज़न क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। दरअसल आउटपुट आया, लेकिन वो जिस स्क्रीन पर आया वो स्क्रीन बहुत कम समय के लिए रुकी और वो तुरंत आकर बंद हो गई, तो इस वजह से हमें प्रॉब्लम हुई है। तो आप इस प्रॉब्लम को I D E में आपको प्रॉब्लम हमेशा होगी, तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए आप यहाँ पर include angular bracket conio dot h type कीजिए और printf के बाद आपके पूरे प्रोग्राम के सबसे बाद में getch function का यूज़ कीजिए। जब आप ये फंक्शन इस्तेमाल करेंगे तो देखिए getch क्या करेगा, जब आपका प्रोग्राम रन होगा तो सबसे पहले वाली लाइन रन होगी और एक लाइन प्रिंट हो जाएगी I am learning C. जब ये वाली लाइन रन होगी तो getch function क्या काम करेगा, आपसे एक कैरेक्टर की डिमांड करेगा और जब इस, और तब तक रोके रहेगा स्क्रीन को जब तक कि आप कोई कैरेक्टर नहीं देते हैं। और जब आप कंप्यूटर की किसी की को प्रेस करेंगे तो आपका जो स्क्रीन होगी वो क्लोज हो जाएगी। हम इस प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं, तो ये कंपाइल करेंगे तो कोई एरर नहीं आ रही है। ओके कीजिए। अब आप इस प्रोग्राम को रन करेंगे, रन रन क्लिक कीजिए। रन करने के बाद जो विंडो आई वो ये है। हम इस विंडो की प्रॉपर्टी चेंज करते हैं जिससे आप उसको आसानी से देख सकें। इसके फॉन्ट चेंज कर देते हैं, आप चाहें तो आप भी कर सकते हैं। देखिए आ रहा है I am learning C. तो इस तरह से आप किसी भी प्रोग्राम को कंपाइल कर सकते हैं और उस प्रोग्राम को आप जब I D E में लिखेंगे तो उसको getch लगाना नहीं भूलिएगा। अब आप कोई भी बटन प्रेस करेंगे कीबोर्ड की तो ये स्क्रीन चली जाएगी। इस तरह से आप आउटपुट देख सकते हैं I D E में। अब हम इस प्रोग्राम को बंद करते हैं। कोई नया प्रोग्राम जो हमने पहले खोला था C P two dot C, इसको हम खुद लिखते हैं। जिस तरह से आपने कमांड प्रॉम्प्ट पर एडिटर खोला था, edit space C P one dot C से एडिटर खोला था, यहाँ पर आपको एक बना बनाया हुआ एंटर एडिटर दिया हुआ है। आप यहाँ पर लिख सकते हैं S T D I O dot H लगाना नहीं भूलिए, hash include conio dot H लिखिए, वॉइड लिखिए, मेन लिखिए, मेन के आगे दो ब्रैकेट लगाइए, ये एक ब्रैकेट करली ब्रेसेस लगाइए और लास्ट में करली ब्रेसेस को बंद कीजिए। तो आप याद रखिए कि जब भी आप I D E में काम कर रहे हैं तो आप कम से कम इतना कोड तो ज़रूर लिखेंगे। आपके किसी भी प्रोग्राम में इतना कोड होना चाहिए।
अब आपको जो भी काम करने के लिए बोला गया है उस काम को आप कंप्यूटर से जो भी काम करना चाह करवाना चाहते हैं, उसको जो भी इंस्ट्रक्शन देना चाहते हैं, वो इंस्ट्रक्शंस आप इस और इस पहले करली ब्रेसेस और लास्ट करली ब्रेसेस के बीच में लिखेंगे। तो हमने जब अपना प्रिंट कराना चाहते थे तो हमने प्रिंट एफ फंक्शन यहाँ पर लिखा था। ये देखिए प्रिंट एफ क्या है और ये ऊपर की लाइनें क्या हैं, वॉइड क्या है, मेन क्या है, ये सब मैं आपको बाद में बताऊंगा। अभी आप बस इतना याद रखिए कि इतना आपको हमेशा कम से कम लिखना है और इस करली ब्रेसेस के बीच में वो चीज़ लिखनी है जो आप सीखते जाएंगे। तो यहाँ लिखते हैं हम हेलो वर्ल्ड, डबल कोट लगाइए। इस प्रो इस वाले प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं और रन करते हैं। देखिए आप रन यहाँ से भी कर सकते हैं, कंट्रोल एफ नाइन भी प्रेस कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस बटन को क्लिक करके भी रन करा सकते हैं। रन कराया तो फिर से वही प्रॉब्लम हुई कि विंडो आई और गई, तो आप getch लगाइए और अब आप इस प्रोग्राम को रन करा सकते हैं। देखिए रन कराया तो इस बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो रहा है। तो हम दोनों तरह से काम करना सीख चुके हैं, कमांड लाइन इंटरफेस पे भी और I D E पर भी। ज़रूरी नहीं है कि आप दोनों जगह पर एक ही प्रोग्राम लिखें, आप किसी एक ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। कमांड लाइन इंटरफेस आपको सभी सुविधाएं नहीं देता है, आप हर चीज़ के लिए कमांड लिखते हैं। देखिए यहाँ पर आपको कोई कमांड नहीं लिखनी पड़ी, आपने सिर्फ बटन्स पे क्लिक किया और ऑटोमेटिकली आपका काम हुआ। तो आप चाहे I D E इस्तेमाल करें चाहे सी एल आई इस्तेमाल करें, आपको एक कंपाइलर चाहिए होता है और बोरलैंड सी प्लस प्लस आपको कंपाइलर प्रोवाइड कर रहा है। किसी भी प्रोग्राम को लिखने के बाद आप उस प्रोग्राम को अगर सेव नहीं कराते हैं तो वो लॉस्ट हो जाएगा। अगली बार जब आप खोलेंगे तो वो वहाँ पर नहीं आएगा। तो इसलिए हमेशा प्रोग्राम लिखने के बाद उसको आप सेव कराइए। आप अगर एक ही प्रोग्राम को किसी और नाम से सेव कराना चाहते हैं तो आप फाइल बटन पर क्लिक कीजिए, सेव एज पर क्लिक कीजिए।